आप घर में भी गलत बरतन में खाना बना रहे हैं और सोच रहे हैं कि खाना हेल्दी होगा, तो भी आप गलत फहमी में हम सब घर में नॉन स्टिक बरतन में खाना बनाते हैं, शायद आप भी बनाते होंगे लेकिन ICMR NIN की रिपोर्ट में नॉन स्टिक बर्तनों को सबसे खतरनाग बताया गया है अब सवाल है कि नॉन स्टिक बर्तन क्यों खतरनाग है रिपोर्ट के मुताबिक अधिक टेंपरेचर पर नॉन स्टिक बर्तन की कोटिंग के डामेज होने की आशंका होती है कोटिंग के खाने में मिक्स होने की आशंका बनी रहती है नॉन स्टिक बर्तनों में कैड्मियम, मर्गरी का कोट होता है जिससे कैंसर, किड्नी, लिवर और हार्ड डिसीज होने का खत्रा हो सकता है इसके अलावा ऐलुमीनियम के बर्तन भी सेहत बिगार सकते हैं इसमें थाइरो टॉक्सिक मिटल होता है जो खाना पकाते समय भोजन में मिलने की आशंका होती अब सवाल है कि नॉन स्टिक और अलुमीनियम के बर्तन में खाना नहीं बनाएं तो किस बर्तन में बनाएं? इसको लेकर ICMR NIN ने मिट्टी के बर्तनों को खाना बनाने के लिए सबसे अच्छा माना है मिट्टी के बर्तन में तेल भी कम लगता है और सारे पोशक तत्व भी बने रहते हैं इसके अलावा पीतल के बर्तनों को भी अच्छा बताया गया है पीतल के बर्तन में 90 प्रतिशत पोशक तत्व बने रहते हैं अच्छी सेहत के लिए अच्छा भोजन बहुत जरूरी लेकिन ICMR NIN की रिपोर्ट बता रही है कि अच्छी सेहत और अच्छे भोजन के लिए अच्छा बर्तन होना भी जरूरी इसलिए ऐसे बर्तन यूज़ करें जिन में खाना बनाते समय पोशक तत्व बने रहे